navratri में दुर्गा पूजा के अवसर पर माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा उपासना पूरे विधि विधान से की जाती है। navratri के नौ दिनों तक माँ के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है, वह व्रत रखने का भी विधान है। इस साल चैत्र navratri की शुरुआत 2 अप्रैल 2022 से होगी, वह समापन 11 अप्रैल 2022 को होगा। आइए जानते हैं दुर्गा माँ के कौन कौन से नौ स्वरूप हैं जिसको navratri में पूजन किया जाता है। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही जानकारी वाली वीडियो हम आपके लिए लाते रहें। navratri के पहले दिन घट स्थापना के साथ माँ दुर्गा के प्रथम स्वरूप शैलपुत्री की पूजा की जाती है, जिसके दाएं हाथ में त्रिशूल व बाएं हाथ में कमल रहता है। navratri के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाती है। यह माँ अपने दाएं हाथ में कमंडल तो बाएं हाथ में माला धारण करती है। navratri के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा का पूजन किया जाता है। इस माँ ने अपने माथे पर अर्धचंद्र धारण किया होता है, इसीलिए इसे चंद्रघंटा नाम से बुलाया जाता है। ये माँ सिंह पर विराजमान होती है। navratri के चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा की जाती है। माना जाता है कि माँ कुष्मांडा ने सृष्टि में अंधकार दूर किया था। navratri के पांचवें दिन स्कंद माता की पूजा विधि विधान से की जाती है। स्कंद माता की चार भुजाएं हैं। स्कंद माता ने अपनी गोद में कार्तिकेय को पकड़ा हुआ है। navratri के छठे दिन माँ कात्यायनी के पूजन का विशेष दिन होता है। माँ कात्यायन ऋषि के घर कन्या के रूप में जन्मे थे, इसीलिए इसे कात्यायनी नाम से जाना जाता है। माँ कालरात्रि की पूजा navratri के सातवें दिन की जाती है। माँ कालरात्रि का रूप देखने में थोड़ा भयानक होता है, परंतु यह शुभ फल देने वाला होता है। navratri के आठवें दिन महा महागौरी का पूजन किया जाता है। इस दिन का विशेष महत्व होता है। इसी दिन कन्या पूजन भी किया जाता है। माँ महागौरी को अन्नपूर्णा भी कहा जाता है। navratri के नवमीं व समापन वाले दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। माँ सिद्धिदात्री सभी कामों को सिद्ध करने वाली होती है। इन्हीं की पूजा से भक्त के समस्त कार्य पूरे होते हैं।